हेलो बच्चों, तो भाई कैसे हो आप सभी? I hope सारे बच्चे एकदम अच्छे होंगे, एकदम बड़े होंगे और एकदम मस्त होंगे बच्चों। तो भाई क्या हाल चाल है सबके? सब बढ़िया एकदम। तो welcome to this amazing platform of PhysicsWallah. PhysicsWallah के इस बेहतरीन pw hindi medium channel पर तुम लोगों का बहुत बहुत स्वागत है, जहां पर तुम्हारा क्लास टेंथ का बोर्ड बूस्टर बहुत तेजी से आगे बढ़ रहा है। ठीक है, जिन भी बच्चों ने अभी तक पिछली क्लासेस नहीं देखी है, मैं बता देता हूं कि एसएसटी, हिंदी, इंग्लिश, साइंस, ठीक है, और मैथ्स की क्लास टेंथ की Hindi Medium के बच्चों के लिए बोर्ड बूस्टर क्लासेस चल रही हैं, जो कि तुम इसी चैनल पे देख सकते हो। ठीक है, अगर मैं बात करता हूं मैथ्स की, तो इससे पहले तीन वीडियोस ऑलरेडी आ चुकी हैं, जहां पर मैं तीन चैप्टर कंप्लीटली कवर कर चुका हूं। तीन चैप्टर कौन कौन से हैं? पहला चैप्टर था वास्तविक संख्या यानी कि रियल नंबर, दूसरा चैप्टर था हमारा कौन सा, बहुपद यानी कि पॉलिनोमियल, और तीसरा चैप्टर था हमारा कौन सा, दो चर वाले रैखिक समीकरण युग्म यानी कि हमारा pair of linear equation in two variable. ठीक है, तो ये सारी चीजें अभी तक कंप्लीट हो चुकी हैं। अब आज की क्लास में क्या करने वाले हैं, तो बेटा आज की क्लास में हम हमारा इस बोर्ड बूस्टर में नया जो चैप्टर है वो कवर करने वाले हैं। और नया चैप्टर कौन सा है? हमारा Quadratic equation यानी कि द्विघात समीकरण। बड़ा प्यारा चैप्टर है यार। ठीक है, इस चैप्टर में बात पता है क्या है? इस चैप्टर की सबसे प्यारी बात यह है कि इस चैप्टर में ज्यादा कुछ है नहीं करने को। ठीक है, और बिना कुछ ज्यादा हुए यह चैप्टर इतना इंपॉर्टेंट है कि क्या बताऊं। ठीक, क्योंकि इसमें से आराम से देखो एल्जेब्रा जो आती है वो तुम्हारी बीस मार्क्स की आती है। ठीक है, और बीस में से कम से कम कम से कम चार से छह मार्क्स ये चैप्टर तुम्हें देकर जाएगा। अरे भाई साहब, कितने मार्क्स की बात करी अभी मैंने यहां पर? यहां पर मैंने बात करी चार से छह मार्क्स की। सो, चार से छह मार्क्स। तो आज की क्लास अगर तुमने ढंग से कर ली, मुश्किल से एक घंटे या एक घंटे पंद्रह मिनट की क्लास होगी। मैं कॉन्सेप्ट्स जल्दी और कम टाइम में पढ़ाना पसंद करता हूं ताकि बच्चों को जल्दी समझ में आए और कम टाइम में उनका सिलेबस खत्म हो जाए। वैसे भी तुम ऑलमोस्ट एंड पे ही खड़े हो, ठीक है, तुम ऐसी बिल्डिंग के कोने पे खड़े हो कि हल्का सा आगे हुए तो नीचे ही गिरोगे सीधा एग्जाम में। ठीक है, तो जैसे जैसे दिन पार हो रहे हैं तुम्हारे एग्जाम तुम्हारे सर पे आ रहे हैं। ठीक, और रही बात मेरे बाल सेट करने की, जो बालक कमेंट्स में बोल रहे थे कि सर आप तो बाल सेट करते हो, तो देखो भाई मेरे बाल मुझे पसंद है, ठीक है, मैं तो सेट करूंगा। ठीक, मैं अपनी क्लासेस में भी यही बोलता हूं बच्चों को कि भैया अगर तुम्हें तुम्हारे पूरे दिन में पूरे दिन में तुम्हें दस मिनट भी मिलते हैं ऐसा काम करने के लिए जो तुम्हें पसंद है, तो भाई कर लिया करो। ठीक है, पूरी जिंदगी पड़ी है यार, देखो पढ़ाई तुम करोगे बहुत अच्छी बात है, अपने लिए करोगे, ठीक है, काम तुम करोगे अपने लिए करोगे, ठीक है, तुम खाना खा रहे हो अपने लिए खा रहे हो, सारी चीजें तुम अपने लिए कर रहे हो ना, तो अपनी पूरे दिन में दस मिनट तो निकाल सकते हो ना ऐसी चीज के लिए जो तुम्हें पसंद है। जैसे मुझे गाने सुनने पसंद है तो मैं कई बार जब तुम्हारी पीपीटी बना रहा होता हूं मैं तभी गाने सुन लेता हूं, मेरा मूड रिफ्रेश हो जाता है, पीपीटी बेहतरीन बनती है और क्लास आती है एकदम ताबड़तोड़, जैसे कि आज की होने वाली है। तो चलो भाई फिर शुरू करते हैं Quadratic equation यानी कि द्विघात समीकरण, और लेट्स बिगिन। तो शुरुआत कहां से करेंगे भाई? देखो कहानी वही रहेगी पिछली क्लास वाली। जिन बच्चों ने पिछली क्लास देखी है दो चर वाले रैखिक समीकरण युग्म, उन बच्चों को पता है कि मैं ऐसे बच्चों का हाथ नहीं छोड़ता हूं जिन बच्चों को कुछ नहीं आता, ठीक है। मतलब देखो मैंने एक हाथ से उन बालकों को पकड़ रखा है जिन्हें सब कुछ आता है, तो मुझे उनका बस रिवीजन कराना है, लेकिन मुझे ऐसे बच्चों का हाथ भी नहीं छोड़ना है जिन्हें कुछ नहीं आता, तो मैं बेसिक से सारी चीजें कराऊंगा, ठीक है। जिन बच्चों को सारी चीजें रिवाइज्ड है, जिन बच्चों ने सारी चीजें पढ़ रखी हैं और उन्हें खाली रिवीजन करना है, वो इस वीडियो को थोड़ा फास्ट फॉरवर्ड करके देख लेना, ताकि तुम लोगों को क्या लगे, तुम लोगों को ऐसा ना लगे कि सर ये सब तो मैंने पढ़ रखा है, तो 1.2 1.25 पे देख लेना, तुम्हारा काम हो जाएगा, ठीक है। वैसे तो मैं कोशिश करूंगा कि जल्दी जल्दी सारी चीजें निपटा दूं, तुम लोगों को भी दिक्कत ना हो, ठीक। तो चलो भाई, तो बिल्कुल बेसिक से शुरुआत करेंगे कि द्विघात समीकरण क्या होती है, उसके बाद द्विघात समीकरण के हल क्या होते हैं। देखो यहां पर हमारे पास हल में दो पार्ट आएंगे। हल में बच्चों हम दो पार्ट के बारे में बात करेंगे। पहला गुणनखंड विधि, ठीक है, कि गुणनखंड करके कैसे द्विघात समीकरण का हल निकालते हैं, और दूसरा हमारा कौन सा, द्विघाती सूत्र या श्रीधराचार्य सूत्र, द्विघाती सूत्र या हमारा श्रीधराचार्य सूत्र। इन दोनों मेथड से कैसे हम द्विघात समीकरण को हल करते हैं ये हम सीखने वाले हैं, ठीक है। उसके बाद हमारा द्विघात समीकरण के मूलों की प्रकृति, मूल क्या होते हैं ये मैं तब बताऊंगा जब द्विघात समीकरण को हल करेंगे, ठीक है, वहां पर मैं समझाऊंगा मूल क्या होते हैं। फिर हम पढ़ेंगे द्विघात समीकरण के मूलों की प्रकृति, और लास्ट में मतलब देखो हर टॉपिक के बाद उस पर बेस्ड महत्वपूर्ण प्रश्न तो हम करने ही वाले हैं, और ये महत्वपूर्ण प्रश्न ऐसे हैं जो कि पिछले कुछ एग्जाम्स में आए हुए हैं, ठीक है। तो ये मत सोच लेना कि ये क्वेश्चन तो मैं ऐसे ही हवा में करा रहा हूं, नहीं, ये सारे क्वेश्चन जो आज की क्लास में डिस्कस होंगे ये प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन होने वाले हैं। तो सारे के सारे क्वेश्चन उतने ही इंपॉर्टेंट है जितने के तुम्हारी इस पूरी क्लास के कॉन्सेप्ट, ठीक है। तो कार्यक्रम शुरू करते हैं। <coughs> तो भाई द्विघात समीकरण क्या होती है, बराबर में लिखी है, पढ़ लो, हो गया खत्म, गुड बाय टाटा गया, यही है बस। तो मैं समझाता हूं, देखो शुरुआत करेंगे बेसिक सी चीज से कि द्विघात समीकरण होती क्या है, ठीक है। तो अब अगर बात करें बच्चों हम द्विघात समीकरण की, तो द्विघात समीकरण क्या है इसके बारे में समझने से पहले भाई देखो, हमने इससे पहली वीडियो बनाई थी मैंने दो चर वाले रैखिक समीकरण पे, जहां पर मैंने समझाया था समीकरण क्या होती है भाई, जिसमें एक एलएचएस हो यानी कि जिसमें एक वाम पक्ष हो, ठीक है, जिसमें एक आरएचएस हो, ठीक है, यानी कि दक्षिण पक्ष हो, और इन दोनों को कंपेयर करने के लिए एक साइन लगाओ, ठीक है। जैसे कि मान लो मैंने बराबर का साइन लगा दिया या मैंने नहीं बराबर का साइन लगा दिया, तो ये क्या बन रही है, ये बन रही है बच्चों एक समीकरण, ठीक है। तो हम बोलते हैं कि भाई समीकरण एक ऐसा व्यंजक है जिसमें एलएचएस होती है, आरएचएस होती है और एक तुल्यता का, तुल्यता बोले तो तुलना करने के लिए एक चिन्ह होता है, ठीक है। तुलना करने का चिन्ह कैसे, देखो मान लो तुम्हारा बड़ा भाई है, तुम्हारा छोटा भाई है, ठीक है, मतलब एक बड़ा भाई है एक छोटा भाई है, दोनों को खड़ा कर दिया। अब एक बंदा आएगा और वो बोलेगा, वो क्या करेगा, दोनों भाइयों की हाइट की तुलना करेगा और वो बोलेगा कि ये वाला बड़ा है और ये वाला छोटा है, ठीक है। तो वहां पर क्या हो गई, वहां पर हो गई तुलना, ठीक। तो ऐसे ही एलएचएस और आरएचएस के बीच में मैंने बराबर का चिन्ह लगा दिया, तो इसका मतलब क्या है कि एलएचएस बराबर है आरएचएस के, तो यहां पर क्या हो गई, तुलना हो गई, ठीक। तो इक्वेशन ये होती है, समीकरण ये होती है। अब इसमें बच्चों हमारी द्विघात समीकरण कौन सी होती है, तो देखो ऐसी समीकरण जिसमें चर की अधिकतम घात दो हो, ठीक है, ऐसी समीकरण जिसमें चर की अधिकतम घात दो हो उसे द्विघात समीकरण बोलते हैं, ठीक है। या फिर मैं ऐसा बोलूं, तुमने द्विघात बहुपद पढ़ा था, द्विघात बहुपद क्या होता है, द्विघात बहुपद होता है px बराबर ax square plus bx plus c, है ना। तो अगर तुम इस द्विघात बहुपद को जीरो के बराबर रख दो, ये क्या है, ये है तुम्हारा द्विघात बहुपद, द्विघात बहुपद। तो बेटा अगर तुम द्विघात बहुपद को उठाकर जीरो के बराबर रख दो, इस px को बराबर रख दो जीरो के, ठीक है, तो जो समीकरण तुम्हारे पास बनकर आएगी वही तुम्हारी क्या हो जाएगी, वही तुम्हारी द्विघात समीकरण हो जाएगी, वही तुम्हारी क्या हो जाएगी बेटा, वही तुम्हारी द्विघात समीकरण हो जाएगी। तो बेटा द्विघात समीकरण कुछ नहीं है, द्विघात समीकरण अब देखो मैं इसलिए बता रहा था बेसिक से, मैं डायरेक्ट चाहता तो मैं ये बता देता, ठीक है, लेकिन मुझे बेसिक से इसलिए बताना पड़ा क्योंकि कुछ कुछ बालक हमारे ऐसे बैठे होंगे जिन्होंने बहुपद पढ़ा ही नहीं है, है ना। तो बेटा जिन बालकों ने नहीं पढ़ा है एक बार बहुपद वाला चैप्टर पढ़ लेना। बहुपद वाले चैप्टर में एक टॉपिक है द्विघात बहुपद, ठीक है, और द्विघात समीकरण कुछ नहीं है, बस द्विघात बहुपद को उठाओ जीरो के बराबर रख दो तो तुम्हारे पास द्विघात समीकरण बन जाती है, ठीक है। तुमने यहां पर इसे जीरो के बराबर रखा तो ये जो समीकरण तुम्हारी तैयार हुई कौन सी, a x square plus b x plus c बराबर जीरो, ये क्या है, ये है तुम्हारी द्विघात समीकरण, ये क्या है? ये है तुम्हारी द्विघात समीकरण। ठीक, द्विघात बहुपद क्या होता है बेटा? द्विघात बहुपद एक ऐसा बीजीय व्यंजक होता है, एक ऐसा बीजीय व्यंजक जिसमें चर की जो घात है अधिकतम घात दो होती है। और बहुपद क्या होता है यह भी क्लियर कर देता हूं। बहुपद एक ऐसा बीजीय व्यंजक होता है जिसमें चर की घात हमेशा एक पूर्ण संख्या होगी। पूर्ण संख्या कौन से होते हैं? 0 1 2 3 4। ठीक है, तो एक ऐसा बहुपद जिसमें चर की घात अधिकतम दो हो, ठीक है, वो द्विघात बहुपद हो जाता है। और अगर द्विघात बहुपद को जीरो के बराबर उठाकर रख दो तो जो समीकरण तैयार होती है उसे हम क्या कहते हैं? द्विघात समीकरण कहते हैं। फॉर एग्जाम्पल आपके पास एक एग्जाम्पल ले लेता हूं मैं यहां पर, यानी कि उदाहरण के लिए, उदाहरण के लिए अपने पास क्या आ सकता है? कोई एग्जाम्पल दो मुझे कमेंट्स में बताओ जल्दी से, कोई एग्जाम्पल सोचो दिमाग में क्या आ रहा है। एक ऐसी समीकरण सोचो जिसमें चर जो है, हो सकता है चर एक्स हो, चर वाई हो, चर जेड हो, हमें नहीं पता। सोचो कोई एक ऐसी समीकरण जिसमें चर की अधिकतम घात दो हो। सोचो सोचो सोचो। तो देखो यहां पर क्या बन जाएगी, जैसे कि दो एक्स स्क्वायर प्लस तीन एक्स प्लस माइनस सात बराबर जीरो। तो यहां पर तुम देख सकते हो चर है तुम्हारा एक्स और x की अधिकतम घात है दो। ऐसे ही तुम्हारा बन गया तीन वाई स्क्वायर माइनस के सात वाई प्लस चौदह बराबर जीरो। तो एक समीकरण ये बन गई, यहां पर चर क्या है? y है, y की अधिकतम घात कितनी है? दो है। क्या ये एक द्विघात समीकरण है? क्या ये एक द्विघात समीकरण है? चार वाई क्यूब माइनस तीन वाई स्क्वायर। तो तुम देख सकते हो यहां पर चर की अधिकतम घात कितनी है, यहां पर चर की अधिकतम घात है तुम्हारी कितनी? तीन। तो ये एक द्विघात समीकरण नहीं है, खत्म बात। ये एक द्विघात समीकरण नहीं है। ये वाली एक द्विघात समीकरण है, ये वाली एक द्विघात समीकरण है। तो अगर मैं एक गणितीय भाषा में यानी कि अपनी मैथमेटिक्स की लैंग्वेज में एक परिभाषा देना चाहूं तो क्या बनेगी? एक ऐसी समीकरण जो कि a x square plus b x plus c बराबर जीरो के रूप में हो, जहां पर ए बी सी क्या है, जहां ए बी व सी वास्तविक संख्याएं हैं, वास्तविक संख्याएं हैं, और बच्चों हमारा a बराबर नहीं है जीरो के। तुम खुद सोचो ना, अगर तुमने यहां पर a बराबर जीरो लिख लिए, ले लिया तो क्या होगा, जीरो गुणा एक्स स्क्वायर कितना हो जाएगा, जीरो। समीकरण बचेगी bx प्लस सी बराबर जीरो, जो कि क्या है, जो कि एक रैखिक समीकरण हो जाती है। तो इसलिए आपको भाई साहब क्या नहीं करना, आपको अपना ए को जीरो नहीं लेना है, ठीक है भाई। अगली बार से क्लास लेने से पहले बाइक से नहीं आऊंगा मैं। मैं अभी अभी सुबह सुबह ठंड में कांपता हुआ बाइक से आया और ऊपर से अब मेरे बाल भी सेट नहीं हो रहे। ये, ये बड़ा दुख है भाई बाइक पे आने का, क्योंकि हेलमेट तो लगाना पड़ता है भाई। देखो नियम पूरे पालन करने चाहिए, ठीक है, पुलिस हो ना हो तुम्हें हेलमेट लगाना चाहिए। आगे आ जाओ, चलो। तो भाई देखो द्विघात समीकरण सबको क्लियर हो गई क्या होती है। अब एक एक चीज डीप में समझा दी है द्विघात समीकरण की। अब द्विघात समीकरण के बाद बच्चों एक दो क्वेश्चन देख लेते हैं बेसिक बेसिक से। तुम्हें क्या करना है, ये सारे क्वेश्चन प्रीवियस ईयर के एग्जाम्स में आए हुए हैं, तुम्हें बताना है कि क्या ये द्विघात समीकरण है। ये ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन थे, ठीक है, मैंने डायरेक्ट लिख दिए हैं, ठीक, समझ जाओ। तुम्हें बताना है हाँ या ना में, सत्य असत्य में बताना है कि क्या ये द्विघात समीकरण है या नहीं। तो तीनों में से बताओ कौन सी है कौन सी नहीं है। सॉल्व करते हैं वन बाय वन। सबसे पहले पहली वाली पर आ जाओ। पहली वाली क्या है भाई, x माइनस दो का होल स्क्वायर प्लस एक बराबर दो एक्स माइनस तीन। सॉल्व करेंगे, हल करेंगे, कितना आएगा, यह आ जाएगा हमारा x माइनस दो का होल स्क्वायर, तो हो गया x square. A minus B का होल स्क्वायर का सूत्र क्या होता है, बहुत सारे बच्चों को याद नहीं है, मैं याद दिला देता हूं। A माइनस बी का होल स्क्वायर होता है a square plus B square minus के टू ए बी, है ना। ये सूत्र याद कर लो सारे। तो a माइनस बी का होल स्क्वायर लग जाएगा, तो ए स्क्वायर यानी कि x का स्क्वायर प्लस दो का स्क्वायर माइनस दो गुणा x गुणा दो, ठीक है, प्लस एक बराबर दो एक्स माइनस तीन। तुम खाली देख के नहीं बता सकते हो कि यह समीकरण द्विघात समीकरण है या नहीं। तुम्हें क्या करना पड़ेगा, पहले इसे मेरे लाल सॉल्व करना पड़ेगा। तो तुम सॉल्व करोगे क्या आ जाएगा, ये आ गया एक्स स्क्वायर, दो की घात दो करेंगे चार, माइनस दो दूनी चार एक्स प्लस एक बराबर दो एक्स माइनस तीन। तो इन दोनों को उठाकर इधर ले आओ तो क्या आ गया, एक्स स्क्वायर माइनस के चार एक्स, चार प्लस एक कितना हो गया पांच, प्लस का दो एक्स इधर आकर हो गया माइनस का दो एक्स, और माइनस का तीन इधर आकर हो गया हमारा प्लस का तीन बराबर जीरो। तो समीकरण क्या बन गई, एक्स स्क्वायर माइनस चार एक्स माइनस दो एक्स हो गया माइनस के छह एक्स, और पांच और तीन कितना हो गया बच्चों, पांच और तीन हो गया आठ बराबर जीरो। तो बेटा ये समीकरण तैयार हो गई हमारी किसकी, जब हमने इस द्विघात समीकरण को हल करा तो हमारा ये समीकरण तैयार हो गई। और ये क्या है, यहां पर तुम देख सकते हो चर की अधिकतम घात दो है, तो इसका मतलब ये हमारी एक द्विघात समीकरण है, ये हमारी एक द्विघात समीकरण है। तो इसमें आंसर आ जाएगा हाँ, ठीक है, ये एक द्विघात समीकरण है, हाँ आंसर आ गया। ठीक है, दूसरे वाले को चेक कर लेते हैं अब एक बार जल्दी से। देखो भाई जल्दी जल्दी चेक करके बताओ, दूसरे वाले को चेक करेंगे तो हमारे पास क्या आएगा भाई, दूसरी वाली समीकरण है हमारी, कितनी है भाई दूसरी समीकरण, देखो x into x plus one, x गुणा x प्लस एक प्लस आठ बराबर x प्लस दो गुणा x माइनस दो। सिंपल है ये, ये सिंपल है इतना, इसमें किसी को कोई दिक्कत नहीं है, बस एज इट इज उठा के सॉल्व करना शुरू कर दो। देखो भाई क्या आएगा अपने पास, ये आ जाएगा हमारे पास x की गुणा अंदर करेंगे, x की गुणा x में करी x स्क्वायर, x की गुणा एक में करेंगे x आ गया प्लस आठ बराबर, यहां पर क्या लग गया a minus a plus b गुणा a माइनस बी। क्या सूत्र होता है इसका, सूत्र याद कर लो ये बेटा, ये सारे बहुत बेसिक बेसिक से सूत्र हैं, अगर तुम्हें ये याद होंगे तो आसानी से सवाल हो जाएंगे। A माइनस बी गुणा a प्लस बी किसके बराबर होता है, a square minus b square के, डायरेक्ट सूत्र है ये। तो ये बराबर किसके हो जाएगा, ए स्क्वायर, ए की जगह पर है हमारा x, x square minus b square, b की जगह पर है दो, तो दो का स्क्वायर। सॉल्व कर लो फिर इसे, तो अपने पास आ गया x square plus x plus eight plus का एक्स स्क्वायर इधर आकर हो गया माइनस एक्स स्क्वायर माइनस का दो का स्क्वायर इधर आकर, दो का स्क्वायर कितना हो जाएगा चार, चार इधर आकर हो गया प्लस का चार बराबर जीरो। ठीक है, हल कर लो बच्चों इसे, प्लस एक्स स्क्वायर से माइनस एक्स स्क्वायर खत्म, अपने पास कितना आ गया एक्स प्लस आठ चार बारह बराबर जीरो। तो बेटा तुम देख सकते हो कि तुम्हारी जो ये वाली समीकरण है उसमें चर की अधिकतम घात एक है, उसमें चर की अधिकतम घात एक है, तो ये हमारी द्विघात समीकरण नहीं है, ये हमारी द्विघात समीकरण नहीं है, द्विघात समीकरण नहीं है, है ना, सिंपल। तो बेटा ऐसे बेसिक बेसिक क्वेश्चन तुम्हारे एग्जाम में बन जाते हैं, वन मार्क में, वन मार्क में ऐसे क्वेश्चन बनते हैं। ठीक है, तो यहां पर तुम्हारा आ जाएगा नहीं है, यहां पर हाँ है, दूसरा वाला नहीं है। अब तीसरा वाला तुम लोगों के लिए तुम्हारा होमवर्क है, यहां पे तुम्हारा फॉर्मूला लग जाएगा a प्लस बी की होल क्यूब का क्या होता है, a cube plus b cube plus के थ्री ए बी ब्रैकेट के अंदर a प्लस बी। ठीक है, ये फॉर्मूला लगाकर तुम आराम से इसे सॉल्व करोगे, तुम्हें पता लगेगा कि ये एक क्या होनी चाहिए, ये एक द्विघात समीकरण निकल कर आएगी। सॉल्व करके देखना तुम्हें पता चलेगा। ठीक है, चलो अब देखो द्विघात समीकरण सबको क्लियर हो गई, ठीक है, यहां से एक तरीके का कॉन्सेप्ट और बनता है बच्चों द्विघात समीकरण से, कि आपको एक स्टेटमेंट दे देगा, आपको एक कथन दे देगा, आपको बोलेगा कि ऐसे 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 एक चीज हो रही है जो कि तुम्हारी रोजमर्रा की जिंदगी में होती है, ठीक है, और उससे कहेगा कि एक समीकरण बनाओ, द्विघात समीकरण। और इसकी जरूरत हमें पड़ेगी भी जब हम आगे क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे, बड़े बड़े क्वेश्चन को, तीन मार्क वाले, चार मार्क वाले, ठीक है, तो वहां पर इसकी जरूरत पड़ेगी भी। तो पहली सीधी समीकरण बनाना देखते हैं कैसे बनाते हैं। तो द्विघात समीकरण के लिए एक कथन दिया हुआ है, हमें क्या करना है, हमें समीकरण बनानी है। क्या कह रहा है कि दो लगातार धन एवं पूर्ण संख्या, धन का मतलब पता है ना क्या होता है, धन का मतलब होता है पॉजिटिव, धन का मतलब यहां पर पैसे नहीं है, ठीक है, क्योंकि मुझे पता है तुम लोगों के दिमाग में धन सुनते ही क्या आया होगा, पैसा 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 पैसा, है ना, लेकिन पैसा नहीं है यहां पर धन का मतलब, यहां पर धन का मतलब है हमारा क्या, पॉजिटिव, ठीक। तो कह रहा है दो लगातार धन एवं पूर्ण संख्या, पूर्ण संख्या कौन सी होती है, zero one two three four five, इस तरीके से। तो ये हो गई हमारी क्या कि दो दो धन व पूर्ण संख्याओं का गुणनफल कितना है हमारा, और दो लगातार है, तो दो धन व पूर्ण संख्याओं का गुणनफल है 306। यदि छोटी संख्या x हो तो इस कथन का समीकरण के रूप में व्यक्त करो। तो भाई देखो, तुम खुद सोचो, तुम्हारी जो पूर्ण संख्या होती है धन वो हो गई एक दो तीन चार पांच छह, ठीक है, ऐसे आगे तक चलती रहेंगी, है ना। तो अगर मुझे एक बात बताऊं, मैं दो लगातार संख्या लेता हूं, एक ले ली मैंने तीन और एक ले ली मैंने चार, तो तुम देखो जब भी तुम दो लगातार संख्या लेते हो तो उसमें तुम्हें क्या करना पड़ता है, अगली संख्या को निकालने के लिए पिछली वाली में एक जोड़ना पड़ता है। जैसे कि तुमने तीन और चार लिया तो तुम्हें तीन में एक जोड़ोगे तो चार आ जाएगा। मान लो तुमने दो और तीन लिया तो तुम दो में एक जोड़ोगे तो तीन आ जाएगा। मान लो तुमने पांच और छह लिया तो तुम अगर पांच में एक जोड़ोगे तो छह आ जाएगा। मतलब कि अगर तुम दो लगातार धन पूर्णांक ले रहे हो, धन पूर्ण संख्या ले रहे हो, तो वहां पर क्या होगा, अगली संख्या निकालने के लिए, अगली संख्या निकालने के लिए पिछली संख्या में तुम एक जोड़ दोगे। ये कह रहा है कि छोटी वाली संख्या x है, तो हम लिखेंगे यदि यदि छोटी संख्या बराबर है x के, तब हमारा बड़ी संख्या क्या हो जाएगी, तब बड़ी संख्या हो जाएगी हमारी पिछली संख्या में बस एक जोड़ दो तो x प्लस वन। ठीक है, अब प्रश्न में क्या दिया हुआ है बच्चों, प्रश्न अनुसार हमसे बोला है कि दोनों इन दोनों पूर्ण संख्याओं का जो गुणनफल है वो 306 है। तो प्रश्नानुसार प्रश्नानुसार हमारे पास क्या बन गया, दोनों संख्याओं का गुणनफल यानी कि x गुणा x प्लस वन बराबर हो गया 306 के। ठीक है, x की गुणा अंदर कर लेंगे, कितना आ जाएगा, ये हो गया हमारा x स्क्वायर प्लस x बराबर 306। 306 को उठाकर इधर लिया है तो अपने पास आ गया x square plus x minus तीन सौ छह बराबर जीरो। तो ये हो गया बच्चों हमारा क्या, ये हो गई हमारी वो द्विघात समीकरण जो कि हमें निकालनी थी। ठीक है, ये हो गई हमारी वो द्विघात समीकरण जो कि हमें निकालनी थी। क्लियर हो गया सबको, आ गया समझ में? आसान सी चीज है। बल्कि यहां पर तो उसने पहले से ही हमें एक चर मान के दिया था, लेकिन कई बार ऐसा होता है कि हमें चर देता नहीं है, हमें खुद से मानने पड़ते हैं। तो बेटा 90% केसेस में ऐसा होगा कि जो चीज तुम्हें उस क्वेश्चन में निकालनी होगी, 90% केसेस में ऐसा होगा कि जो चीज तुम्हें उस क्वेश्चन में निकालनी होगी उसी चीज को तुम चर मान लोगे। ठीक है, याद रखना 90% केसेस में ऐसा होगा। ठीक, आगे चलते हैं, अगला एक और सवाल देख लेते हैं। जैसे ही कह रहा है कि जॉन और जीवंती दोनों के पास कुल मिलाकर 45 कंचे हैं, दोनों पांच पांच कंचे खो देते हैं और अब उनके पास कंचों की संख्या 124, कंचों की संख्या का गुणनफल 124 है। ठीक है, तो देखो जॉन और जीवंती के पास कुल कंचे कितने हैं, कुल कंचे हैं 45। ठीक है, तो अगर हम बात कहें, हम बोल देते हैं कि जॉन के पास जो कंचे हैं, यदि यदि जॉन के पास जॉन के पास जो कंचे हैं, तो कंचों की संख्या कितनी हो गई जॉन के पास, जॉन के पास कंचों की संख्या, अगर मान लो मैं बोल देता हूं ये x है, ये कितनी है, ये x है, है ना, तो जीवंती के पास कितने कंचे होंगे? तुम ये सोचो कि तुम दो दोस्त हो, तुम दो दोस्त हो, तुम दोनों दोस्तों के पास टोटल मिलाकर 10 चॉकलेट है या 10 टॉफी है, ठीक है, और उनमें से 7 तुम्हारे पास हैं, तो तुम्हारे दोस्त के पास कितनी बची? टोटल 10 है, 10 में से 7 तुम्हारे पास है, यानी कि 10 माइनस 7 कितना हो गया, 3, तो तुम्हारे दोस्त के पास 3 बची। ऐसे ही जॉन और जीवंती के पास टोटल मिला के 45 कंचे हैं, ठीक है, उनमें से x हमारे जॉन के पास है, जीवंती के पास कितने बचे? तब जीवंती के पास कंचों की संख्या कितनी हो जाएगी? टोटल कंचे थे 45, 45 में से x जो है वो जॉन के पास है, तो बाकी के जो बचे वो जीवंती के पास होंगे, यानी कि 45 माइनस एक्स। ठीक है, अब आगे इसने क्या बोला है, इसने बोला है कि ये दोनों पांच पांच कंचे खो देते हैं, दोनों के दोनों। ठीक है, तो पांच पांच कंचे खोने के पश्चात, खोने के पश्चात, पांच पांच कंचे खोने के पश्चात हमारे पास क्या आएगा भाई, पांच पांच कंचे अगर हम खो दें तो देखो पश्चात जॉन के पास कंचों की संख्या, जॉन के पास कंचों की संख्या, तो बेटा जॉन के पास कंचों की संख्या कितनी हो जाएगी, पहले उसके पास x कंचे थे, अब उसने पांच खो दिए, तो यानी कि टोटल थे x और भाई ने x में से पांच कंचे खो दिए, तो x माइनस पांच कंचे हो गए जॉन के पास। और जीवंती के पास कंचों की संख्या कितनी हो जाएगी, जीवंती के पास कंचों की संख्या हो जाएगी कितनी, देखो उस बेचारी पे टोटल थे 45 माइनस एक्स, 45 माइनस एक्स, उसने इसमें से कितने खो दिए, पांच खो दिए, तो ये हो जाएगा हमारा कितना, 45 माइनस फाइव, यानी कि 45 माइनस पांच करेंगे तो आ गया 40, तो भैया जीवंती के पास बचे 40 माइनस एक्स कंचे। ठीक है, कितने, 40 माइनस एक्स कंचे। अब प्रश्न में क्या बोल रहा है कि पांच पांच कंचे खोने के बाद जो इनके पास कंचों की शेष संख्या बची उनका गुणनफल 124 है। ठीक है, तो यानी कि हमारा अब प्रश्नानुसार क्या आ जाएगा बच्चों, प्रश्नानुसार हमारे पास निकल कर आ जाएगा कि भाई पांच पांच कंचे खोने के बाद जो इनके पास क्या बचे, कंचों की संख्या बची, उनका गुणनफल कितना है, 124 है। यानी कि x माइनस पांच जो कि जॉन के पास कंचों की संख्या है पांच कंचे खोने के बाद, गुणा 40 माइनस एक्स जो कि जीवंती के पास कंचों की संख्या है पांच कंचे खोने के बाद, इनका गुणनफल कितना आ गया, 124। ठीक है, क्लियर हो गई इतनी बात। ये जो सवाल में दिया हुआ है वही लिखा है मैंने। अब इसे सॉल्व कर लो। x की गुणा 40 में करेंगे तो 40x, x की गुणा x में करेंगे तो माइनस के एक्स स्क्वायर, माइनस पांच की गुणा 40 में करेंगे तो कितना आ जाएगा, ये आ जाएगा पांच चौक बीस, यानी कि माइनस के 200, और माइनस पांच की गुणा माइनस एक्स में करेंगे तो माइनस माइनस प्लस पांच एक्स बराबर एक सौ चौबीस। ठीक है, तो अपने पास आ जाएगा चालीस एक्स और पांच एक्स पैंतालीस x minus x square minus के दो सौ बराबर एक सौ चौबीस।
इन सबको उठाकर इधर ले जाओ तो माइनस का एक्स स्क्वायर इधर जाकर प्लस हो जाएगा, तो प्लस के एक्स स्क्वायर, पैंतालीस एक्स इधर जाकर माइनस का हो जाएगा, माइनस के पैंतालीस एक्स, और माइनस का 200 इधर जाकर प्लस का 200 हो जाएगा, और प्लस 124 तो है ही। तो इसे सॉल्व कर लेंगे, कितना आ गया, जीरो बराबर एक्स की घात दो माइनस पैंतालीस एक्स प्लस दो सौ और एक सौ चौबीस कितना हो गया, तीन सौ चौबीस। तो बेटा ये हमारी समीकरण तैयार हो गई। कितनी समीकरण आ गई हमारी, एक्स स्क्वायर माइनस के पैंतालीस एक्स प्लस तीन सौ चौबीस बराबर जीरो। खत्म बात। ठीक है, तो ये क्या हो गई, ये बन गई तुम्हारी गिवन कंडीशन के लिए क्या, ये बन गई तुम्हारी गिवन कंडीशन के लिए द्विघात समीकरण। ठीक है, तो अब मुझे लगता है कि द्विघात समीकरण सबको समझ में आ गया होगा, आ गया, कोई डाउट नहीं है। अब अगर मान लो इसी सवाल में वो तुमसे आगे बोल देता कि जॉन और जीवंती के पास कितने कंचे थे शुरुआत में, ठीक है, जॉन और जीवंती के पास शुरुआत में कितने कंचे थे, यानी कि x, यानी कि x और 45 माइनस एक्स का मान निकालो, तो कैसे निकालते? उसके लिए बेटा तुम्हें x का मान निकालना पड़ता है ना, और x का मान कैसे निकलता, x का मान निकलता इस समीकरण को हल करके। कैसे निकलता बेटा, x का मान निकलता इस समीकरण को हल करके। अब समीकरण कैसे हल होगी, समीकरण हल करने के लिए ही हम आगे के टॉपिक को शुरू करेंगे। ठीक है, I hope यहां तक की सारी चीजें तुम लोगों को क्लियर हो गई होंगी और तुम्हें पूरा का पूरा टॉपिक अच्छे से चमक में आ गया होगा। बताओ भाई, चमका के नहीं चमका? क्लियर है भाई? जल्दी से बताओ फिर आगे बढ़े। क्लियर है? चलो आ जाओ आगे। देखो भाई, अब द्विघात समीकरण का जो हल है, ठीक है, वो क्या है? तो देखो द्विघात समीकरण का हल कुछ नहीं है, जो भी समीकरण को संतुष्ट कर देगा। चर का ऐसा मान, चर का ऐसा मान जो कि समीकरण को संतुष्ट कर देगा, उसे द्विघात समीकरण का हल या द्विघात समीकरण का मूल बोलते हैं। ठीक है, यानी कि कोई भी ऐसा मान जिसके लिए आरएचएस बराबर एलएचएस आ जाए या एलएचएस बराबर आरएचएस आ जाए, वही समीकरण का हल या समीकरण का मूल हो जाता है। फॉर एग्जाम्पल मैं ले लेता हूं यहां पर two x square minus x plus minus one बराबर जीरो। ठीक है, तो अगर मैं यहां पर बच्चों x का मान एक रखता हूं, X बराबर एक पर। तो रखो जरा, ये हो जाएगा दो गुणा एक की घात दो माइनस एक माइनस एक बराबर जीरो। मैंने क्या करा, पूरी समीकरण में x की जगह पर एक रख दिया, ठीक है। तो ये हो जाएगा दो गुणा एक की घात दो कितना हो गया, एक माइनस एक माइनस एक हो गया माइनस के दो बराबर जीरो, दो एकम दो माइनस दो बराबर जीरो। तो हमारे पास कितना आ गया, जीरो, दो माइनस दो आ गया जीरो बराबर जीरो, यानी कि अपने पास आ गया एल एच एस बराबर आर एच एस। तो तुम देख रहे हो बच्चों क्या कि इस समीकरण में तुम्हारा, इस समीकरण में तुम्हारा x बराबर दो के लिए, x बराबर एक के लिए, x बराबर एक के लिए ये जो समीकरण है उसमें LHS बराबर RHS आ रहा है, यानी कि x बराबर एक इस समीकरण का हल है। या तो तुम इसे बोल सकते हो हल है, या फिर तुम बोल सकते हो क्या कि ये इसका मूल है। क्या है भाई, मूल है, ठीक है। अब तुम याद करो, जिस जिस बच्चे ने बहुपद पढ़ा है, तुम याद करो द्विघात बहुपद के जब हम मूल निकालते थे तो क्या करते थे, द्विघात बहुपद के जब मूल निकालते थे या द्विघात बहुपद के जब शून्यक निकालते थे, सॉरी द्विघात बहुपद के जब शून्यक निकालते थे हम क्या करते थे, उसे जीरो के बराबर उठाकर रखते थे। अगर तुम द्विघात बहुपद को उठाकर जीरो के बराबर रख रहे हो, ये एक द्विघात बहुपद है, इसे उठाकर जीरो के बराबर रख रहे हो, क्या बन गई, द्विघात समीकरण बन गई। तो बेटा किसी द्विघात बहुपद के, ठीक है, और किसी द्विघात समीकरण के शून्यक और मूल एक ही बात होगी। अगर तुम्हारे पास ये एक द्विघात समीकरण है और a x square plus b x plus c, ये एक बहुपद है px बराबर, ठीक है, ये एक द्विघात समीकरण है और ये एक बहुपद है। अगर मैं यहां पर लिख देता हूं, इस चीज को ध्यान रखना, अगर px बराबर है तुम्हारे पास ax square plus b x plus c, तो इसके जो शून्यक आएंगे और तुम्हारा ax square plus b x plus c बराबर जीरो, इसके जो मूल आएंगे या हल आएंगे वो बिल्कुल एक ही होंगे, अलग अलग नहीं होंगे, याद रखना, ठीक है। तो हम जानते हैं द्विघात बहुपद के अधिकतम दो शून्यक हो सकते हैं, ठीक है। तो इसीलिए हमारा द्विघात समीकरण के भी ज्यादा से ज्यादा आप दो ही मूल निकाल सकते हो, यानी कि द्विघात समीकरण के लिए चर के ऐसे मान जो कि समीकरण को संतुष्ट करें कितने हो सकते हैं, दो हो सकते हैं, ठीक है। अब बच्चों यहां पर द्विघात समीकरण के हल की अगर मैं बात करूं तो हमारे पास दो अलग अलग विधियां हैं, ठीक है, दो अलग अलग विधियां हैं, ठीक है। उन दोनों ही विधियों के बारे में हम आज के बारे में बात करेंगे आज की क्लास में। पहली विधि है हमारी गुणनखंड विधि, जैसा कि मैंने शुरुआत में बताया था, गुणनखंड विधि, ठीक है। ये तुमने द्विघात बहुपद में पढ़ी है, ठीक। जैसे द्विघात बहुपद के शून्यक निकालते थे गुणनखंड करके, सेम उसी तरीके से ये सॉल्व होगी, ठीक है। और दूसरा है हमारा द्विघाती सूत्र, ठीक है। और ये सबसे आसान विधि है, ये जो सूत्र है ना द्विघाती सूत्र, ये सबसे आसान विधि है, ठीक है। क्यों? क्योंकि कुछ नहीं है इसमें, खाली एक सूत्र है, उस सूत्र से ही सारा काम हो जाता है, ठीक है। तो ये सबसे आसान विधि है। अब मैं दोनों समझाऊंगा एक एक करके, ठीक है। अगर एग्जाम में लिखा हुआ आता है कि दी गई समीकरण को या दी गई स्थिति को बच्चों द्विघाती सूत्र से हल करो या गुणनखंड विधि से हल करो, तो तुम्हें उसी विधि से हल करना है जो कि एग्जाम में लिखी हुई है, ठीक है। और अगर लिखा हुआ नहीं आता है तो तुम जिस चाहे उस विधि से हल कर लो, जो तुम्हारी जिस विधि से हल करने की मर्जी है उस विधि से कर लो, किसी को कोई दिक्कत नहीं होगी, ठीक है। क्लियर हो गई बात। तो अब सीधा चलते हैं बच्चों गुणनखंड विधि पर, और गुणनखंड विधि को मैं तुम्हें एक्सप्लेन करूंगा सीधा एक एग्जाम्पल से, ठीक है। दो तीन एग्जाम्पल करेंगे इससे, ठीक। और ये क्लास नाइन्थ में भी तुमने पढ़ा है, क्लास नाइन्थ में भी तुमने बहुपद पढ़ा था, बहुपद में द्विघात बहुपद पढ़ा था और द्विघात बहुपद के गुणनखंड करने सीखे थे, ठीक है। फिर क्लास टेंथ में तुमने बहुपद पढ़ा, वहां पर भी द्विघात बहुपद के गुणनखंड करके उसके शून्यक निकालने सीखे थे। और अब यहां पर भी तुम्हें वही काम करना है। गुणनखंड कैसे होते हैं बच्चों? गुणनखंड करते हैं हम हमारा मध्य पद विभाजन विधि से। तो हमारी समीकरण है दो एक्स स्क्वायर माइनस के पांच एक्स प्लस तीन बराबर जीरो, ठीक है। तो इसके गुणनखंड कैसे होते हैं? मध्य पद विभाजन विधि से, यानी कि हम बीच वाले पद को, ये जो एक घात वाला पद होता है ना, ये जो एक घात वाला पद होता है, इसे हम तोड़ लेते हैं। क्या कर लेते हैं? तोड़ लेते हैं, ठीक है। अब तोड़ना कैसे होता है ये समझना, मैं एक एक स्टेप बहुत ढंग से बताऊंगा तोड़ना कैसे। ये देखो समीकरण आ गई तुम्हारे पास। सबसे पहले तुम क्या करोगे, अपना जो अचर पद है, अचर पद की गुणा एक्स स्क्वायर वाले पद के गुणांक में करोगे। क्या करोगे बच्चों? सबसे पहले तुम अपना क्या करोगे भाई, सबसे पहले अचर पद की गुणा एक्स स्क्वायर के पद वाले गुणांक में करनी है। तो अचर पद क्या है हमारे यहां पर? अचर पद है हमारा तीन, है ना। अचर पद कितना है बच्चों? अचर पद है हमारा तीन, और एक्स स्क्वायर की गुणांक वाला पद कितना है? वो है दो। गुणा करके बताओ कितना आएगा। ये तो बच्चों की चीज है, ये तो बता सकते हो, ये तो बता सकते हो, बताओ जल्दी से।
चलो तो भाई देखो ये बताओ जल्दी से कितना आ गया, हो गया भाई, एक छोटा सा काम कर रहा था वो कर दिया, छोटा सा काम था वो निपटा दिया मैंने, ठीक है। तो तीन की गुणा दो में करेंगे तो अपने पास आ गया तीन दूनी छह, है ना। तो बेटा अब तुम्हें ये जो तुम्हारा बीच वाला पद है पांच, ठीक है, ये जो पांच है इसे इस तरीके से तोड़ना है कि ऐसी दो संख्याओं में तुम्हें इसे तोड़ना है कि गुणा करने पर तो यही आए जो ऊपर गुणा करने पर आया था, यानी कि छह, ठीक है, और इन्हें जोड़ने पर या घटाने पर पांच आ जाए। अब ये कब पता चलेगा कि कब ऐसी दो संख्या लेनी है जिन्हें जोड़ने पर पांच आए या कब ऐसी दो संख्या लेनी है जिन्हें घटाने पर पांच आए, तो ये पता चलता है बच्चों लास्ट के दो पद के जो बीच में साइन है उससे। देखो यहां पर प्लस का साइन है तो तुम्हें क्या लेना होगा, तुम्हें ऐसी दो संख्या लेनी है जिन्हें जोड़ने पर पांच आए। तो भाई सोचो ऐसी दो संख्याएं जिनकी गुणा करने पर छह आ जाए और जिन्हें जोड़ने पर पांच आए, सोचो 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 सोचो, सिंपल है, यही दोनों संख्याएं हो जाएंगी जो लिखी हुई है ऊपर, तीन दूनी छह, तीन गुणा दो छह होता है, तीन और दो पांच होता है, तो यानी कि तुम क्या कर दोगे, पांच को लिख दोगे तुम कितना, तीन प्लस दो या दो प्लस तीन बराबर पांच, ये लिख दोगे। तो लिखो भाई, देखो ये हमारा बन जाएगा। अब तुम्हारा गुणनखंड पूरे हो गए, मध्यपद विभाजन करेंगे सबसे पहले तो ये हो गया दो एक्स स्क्वायर माइनस ब्रैकेट के अंदर पांच को हम लिख देंगे दो प्लस तीन गुणा में एक्स प्लस तीन। हमने कुछ नहीं करा, हमने बस मध्यपद विभाजन करा है। ये पूरा तरीका जो है ये मध्यपद को विभाजित करने का ही है, ठीक है। दो एक्स स्क्वायर माइनस की और एक्स के अंदर गुणा करेंगे तो माइनस की गुणा दो में करेंगे माइनस का दो हो जाएगा, और माइनस के दो की गुणा एक्स में करेंगे तो माइनस का दो एक्स हो गया। माइनस की गुणा प्लस तीन में करेंगे माइनस का तीन, और माइनस तीन की गुणा एक्स में करेंगे तो माइनस के तीन एक्स प्लस तीन बराबर जीरो। तो देखो भाई अब हमें क्या करना है, जैसे ही तुमने ये ब्रैकेट खोल के सॉल्व कर लिया, पहले दो पदों में देखो क्या कॉमन लिया जा सकता है, ऐसी क्या चीज है जो पहले दो पदों में कॉमन है, यानी कि उभयनिष्ठ है। तो अगर तुम ध्यान दोगे इसमें भी दो एक्स आ रहा है और इसमें भी दो एक्स आ रहा है, दोनों में से दो एक्स को कॉमन ले लेंगे। कॉमन लेने का मतलब क्या होता है, जो चीज तुमने कॉमन ली है उससे अपना हर एक पद को भाग कर दो। जैसे तुम दो एक्स स्क्वायर में से दो एक्स को कॉमन लोगे तो यानी कि दो एक्स स्क्वायर को दो एक्स से भाग करो, कितना आएगा, ये आ जाएगा एक्स। तो दो एक्स स्क्वायर में से दो एक्स कॉमन लिया, एक्स बचा, माइनस दो एक्स में से दो एक्स को कॉमन लिया, सिंपल सी बात है, क्या होगा, दो एक्स को दो एक्स से भाग करोगे एक आएगा, तो अपने पास आ गया एक, यानी कि एक्स माइनस एक आ गया। अब लास्ट के दो पदों में से तुम्हें ऐसी चीज कॉमन लेनी है ताकि यहां पर भी यही चीज बने, x माइनस वन बने। तो minus three x plus three, तो अगर देखो तुम यहां पर तुम्हें साफ दिख रहा है कि थ्री कॉमन आ रहा है, तो अगर मैं थ्री कॉमन ले लूंगा तो हमारे पास क्या बचे बनेगा, माइनस थ्री एक्स में से थ्री कॉमन लिया तो माइनस के एक्स, लेकिन यहां पर तो हमारा प्लस के एक्स है, हमें क्या करना पड़ेगा, चिन्ह बदलने पड़ेंगे। अगर चिन्ह बदलने हो तो हमेशा माइनस की संख्या कॉमन लो। यहां पर प्लस थ्री की जगह पर माइनस थ्री कॉमन ले लो। माइनस थ्री एक्स में से माइनस थ्री कॉमन लोगे, माइनस थ्री एक्स को माइनस थ्री से भाग करो, एक्स बचा। और थ्री में से माइनस थ्री कॉमन लोगे तो थ्री को माइनस थ्री से भाग करो, कितना आ गया, माइनस एक आ गया ना, बराबर जीरो। अब देखो इन दोनों में से क्या कॉमन आ रहा है, साफ साफ दिख रहा है, दोनों में x minus एक है, दोनों में से x minus एक कॉमन आ रहा है। अंदर क्या बचा, यहां से x minus एक कॉमन लिया, दो एक्स बचा, माइनस यहां से x minus एक कॉमन लिया, तीन बचा, बराबर जीरो। तो बेटा तुम देख सकते हो कि जो तुम्हारी द्विघात समीकरण थी उसे हमने दो रैखिक व्यंजकों के गुणनफल में तोड़ दिया है, यानी कि इसके गुणनखंड हो गए कंप्लीट। एक बार गुणनखंड कंप्लीट हो गए उसके बाद तुम्हें कुछ नहीं करना, तुम्हें क्या करना है, एक एक करके अपने जो गुणनखंड है उन्हें जीरो के बराबर रख देना है। सबसे पहले x minus एक को जीरो के बराबर रखो, x minus एक बराबर जीरो पर माइनस एक इधर चला जाएगा तो x का मान आ गया एक। ये लो भाई, ये हो गया हमारा इस द्विघात समीकरण का पहला मूल या पहला हल। X बराबर एक इस द्विघात समीकरण का पहला मूल होगा। तुम लोगों को चेक करना है, तुम इस समीकरण में रखकर देखो, एक की घात दो कितना हो गया, एक, दो एकम दो, माइनस पांच गुणा एक कितना हो गया, पांच, प्लस तीन, दो और तीन पांच, पांच माइनस पांच जीरो, एल एच एस बराबर आर एच एस आएगा, बिल्कुल सही है, ठीक है। यानी कि x बराबर एक इस समीकरण का एक हल हो गया। दूसरा हल निकल जाएगा कैसे, दो एक्स माइनस तीन बराबर रख दो जीरो के, यानी कि दूसरा गुणनखंड, माइनस का तीन इधर जाकर प्लस हो जाएगा तो दो एक्स बराबर हो गया कितना, जीरो प्लस तीन, तीन के, एक्स का मान कितना आ जाएगा, दो इधर भाग में चला गया, यानी कि तीन बटे दो। तो बच्चों ये लो, ये हो गया हमारा क्या भाई, ये हो गया हमारा इस द्विघात समीकरण का दूसरा हल, ठीक है। तो बेटा ऐसे हम किसी भी द्विघात समीकरण के क्या कर सकते हैं, गुणनखंड करके हल प्राप्त कर सकते हैं। किसी भी बच्चे को इसमें कोई दिक्कत है तो मुझे समझाओ, क्लियर है भाई? तो ये है बच्चों हमारी गुणनखंड विधि। सबसे पहले क्या करोगे, अचर पद की गुणा करोगे एक्स स्क्वायर के गुणांक से, उसके बाद देखोगे लास्ट के दो पदों के बीच में कौन सा चिन्ह है, प्लस का या माइनस का। फिर क्या करना है, मध्य पद को विभाजित करना है ऐसी दो संख्याओं में जिन्हें जोड़ने या घटाने पर तो आ जाए मध्य पद और गुणा करने पर वही आ जाए जो अचर पद की गुणा एक्स स्क्वायर के गुणांक में करने पर आया, ठीक है। इतना करने के बाद फिर कॉमन वॉमन लेके सॉल्व करो, तुम्हारे गुणनखंड बन जाएंगे। गुणनखंड को एक एक करके जीरो के बराबर रख दो, तुम्हारे पास समीकरण के मूल निकलकर आ जाएंगे। क्लियर हो गई बात, समझ गए? तो चलो एक क्वेश्चन और कर लेते हैं जरा गुणनखंड विधि से ही, ताकि और अच्छी प्रैक्टिस हो जाए।
क्या कह रहा है भाई? कह रहा है गुणनखंड विधि के द्वारा समीकरण x स्क्वायर माइनस तीन एक्स माइनस दस बराबर जीरो के मूल ज्ञात कीजिए। एक्स स्क्वायर माइनस तीन एक्स माइनस दस बराबर जीरो। तो देखो भाई, सबसे पहले वही काम, अचर पद की गुणा करेंगे एक्स स्क्वायर के गुणांक से, तो दस की गुणा एक्स स्क्वायर का गुणांक, यहां पर एक्स स्क्वायर की गुणा में कुछ नहीं है, तो इसका मतलब क्या है कि एक्स स्क्वायर की गुणा में यहां पर अगर कुछ नहीं है तो इसका मतलब यहां पर एक्स स्क्वायर की गुणा में एक होगा, क्योंकि एक गुणा एक्स स्क्वायर को क्या लिखोगे, एक्स स्क्वायर, तो इसीलिए यहां पर एक्स स्क्वायर की गुणा में एक है, यानी कि दस की गुणा एक में करोगे आ गया दस। लास्ट के दो पदों के बीच में कौन सा साइन आ रहा है, माइनस का, तो यानी कि आपको ऐसी दो संख्याएं चाहिए बच्चों जिनकी गुणा करने पर तो दस आए और जिन्हें आपस में घटाने पर कितना आए, हमारा मध्य पद यानी कि तीन आ जाए। सोचो कौन सी होंगी ऐसी दो संख्याएं, ऐसी दो संख्या कौन सी है जिनकी गुणा करने पर दस आता है और इन्हें घटाने पर तीन आता है, बताओ। पांच और दो, पांच दूनी दस, पांच माइनस दो कितना हो गया तीन, सॉल्व कर दो इसे बस, तो ये हो जाएगा हमारा एक्स स्क्वायर माइनस तीन एक्स को हम लिख देंगे कितना, पांच माइनस दो गुणा एक्स माइनस के दस बराबर जीरो। ठीक है, ये हो गया एक्स स्क्वायर माइनस के अंदर गुणा करेंगे, माइनस की गुणा प्लस पांच में करेंगे, माइनस का पांच हो गया, माइनस पांच गुणा एक्स माइनस के पांच एक्स, माइनस की गुणा माइनस के दो में करेंगे तो कितना हो गया, माइनस माइनस प्लस दो, दो की गुणा एक्स में करेंगे तो प्लस के दो एक्स माइनस दस बराबर जीरो। तो पहले दो पदों में से क्या कॉमन आ रहा है, हमें साफ साफ दिख रहा है पहले दो पदों में से x कॉमन आ रहा है, तो x कॉमन ले लो। एक्स स्क्वायर में से x कॉमन लिया x बचा, माइनस के पांच एक्स में से x कॉमन लिया माइनस के पांच बचा, ठीक है, प्लस अब यहां से क्या कॉमन लिया जाए कि x माइनस पांच बन जाए, तो देखो दोनों में से मुझे साफ दिख रहा है कि दो कॉमन आ रहा है, अगर दो एक्स में से दो कॉमन लिया तो x बचा और माइनस दस में से दो कॉमन लिया तो माइनस के पांच बचा, जो हमें चाहिए वही आ जाएगा। तो हम यहां से प्लस के दो कॉमन लेंगे तो आ गया दो एक्स में से दो कॉमन लिया तो x बचा और दस में से दो कॉमन लिया तो माइनस के पांच बचा, बराबर आ गया जीरो के। दोनों में से x माइनस पांच कॉमन आ रहा है तो बाहर ले लो, x माइनस पांच, अंदर क्या बचा, यहां से x माइनस पांच कॉमन लिया x बचा, प्लस यहां से x माइनस पांच कॉमन लिया प्लस के दो बचा, बराबर जीरो। तो ये हो गया बच्चों हमारा क्या, द्विघात समीकरण के गुणनखंड। अब क्या करो, एक एक गुणनखंड को उठाकर जीरो के बराबर रख दो, हमारा आंसर आ जाएगा। सबसे पहले हमारा x माइनस पांच बराबर जीरो पर अपने पास आएगा x बराबर पांच। दूसरा x प्लस दो बराबर जीरो पर अपने पास आएगा x बराबर माइनस दो।
ये अपना आंसर हो गया, ये अपना आंसर हो गया। ठीक है, क्लियर हो गया भाई। अब गुणनखंड विधि में किसी को कोई दिक्कत है? गुणनखंड विधि सबको क्लियर हो गई? किसी भी बालक को द्विघात समीकरण को हल करने की गुणनखंड विधि में कोई दिक्कत है अब? नहीं है ना? नहीं है ना? चलो, तो अब गुणनखंड विधि अगर हमारी कंप्लीट हो गई है तो अब हम चलते हैं हमारी दूसरी विधि पर द्विघात समीकरण को हल करने की, और वो है द्विघाती सूत्र। द्विघाती सूत्र कुछ नहीं है, द्विघाती सूत्र में डायरेक्ट एक सूत्र है, उसमें तुम मान रख के क्या निकाल सकते हो, किसी भी द्विघात समीकरण के हल निकाल सकते हो। और ये सूत्र क्या है कि अगर तुम्हारे पास एक द्विघात समीकरण है, कौन सी, a x square plus b x plus c बराबर जीरो, ठीक है, a x square plus b x plus c बराबर जीरो, तो यहां से आप x का मान निकाल सकते हो बच्चों। क्या, यहां से आपका x बराबर हो जाएगा कितना, x बराबर हो जाएगा माइनस बी, ये जो गुणांक है ना, ये गुणांक तुम्हें लेकर चलना है, minus b plus minus under root के अंदर बी स्क्वायर माइनस के four a c upon two a, ठीक है। ये है बच्चों हमारा द्विघाती सूत्र, ये है हमारा द्विघाती सूत्र, ठीक है। X बराबर minus b plus minus under under root के अंदर b square minus four a c upon two a. अब ये जो b अंडर रूट के अंदर बच्चों b square minus four a c है, ये भाई साहब बड़ा इंपॉर्टेंट है। क्यों इंपॉर्टेंट है? देखो यहां पर आपका ये सूत्र आप तभी लगा सकते हो जब b square minus four a c का मान या तो बड़ा हो या बराबर हो जीरो के, ठीक है। और जो इससे अगला टॉपिक आएगा ना, कौन सा, हमारा मूलों की प्रकृति। मूल तो अब समझ में आ गए क्या होते हैं, द्विघात समीकरण के हल को ही उसका मूल बोलते हैं। तो मूलों की जो प्रकृति आएगी वो पूरी की पूरी इस पर बेस्ड है, b square minus four a c पर, ठीक है। इसे क्या बोलते हैं आगे समझाऊंगा सारी चीजें, ठीक। तो भाई ये है द्विघाती सूत्र, इसमें ए बी सी तुम्हें समीकरण से मिल जाएंगे, उसकी तुलना a x square plus b x plus c बराबर जीरो से करके, ठीक है। और वो ए बी सी को उठाकर जब तुम इस सूत्र में रखोगे तो तुम्हारे पास क्या आ जाएगा, b square minus four a c upon two a आ जाएगा, ठीक है। यहां पर हमारा क्या है, यहां पर हमारा स्क्वायर रूट है, स्क्वायर रूट के अंदर है ये पूरा का पूरा।
स्क्वायर रूट के अंदर b square minus four a c upon two a, ठीक है। अब बच्चों तुम्हें समझा दिया मैंने कि b square minus four a c का मान बड़ा या बराबर होना चाहिए जीरो के। रीजन भी दे देता हूं क्यों। अगर b square minus four a c का मान तुम जीरो से छोटा कर दोगे तो जीरो से छोटी वैल्यू क्या होती है, माइनस की संख्या, यानी कि ऋणात्मक संख्या है, यानी कि minus one, minus two, minus three, minus four ऐसी संख्या है, ठीक है। तो अगर तुम यहां पर स्क्वायर रूट के अंदर मान लो तुमने b square minus four a c का मान माइनस के एक ले लिया, तो यहां पर क्या आएगा, स्क्वायर रूट के अंदर माइनस के एक आ जाएगा। ये वाली संख्या वास्तविक संख्या नहीं है, माइनस के स्क्वायर रूट के अंदर माइनस एक और माइनस के स्क्वायर रूट एक, ये दोनों बिल्कुल अलग अलग है, ये एक नहीं है। ये वाली वास्तविक संख्या है, ये वाली वास्तविक संख्या है और ये वास्तविक संख्या नहीं है, याद रखना, है ना। तो बेटा अभी तुमने खाली वास्तविक संख्या तक ही पढ़ा है, अभी तुमने खाली वास्तविक संख्या तक ही पढ़ा है, तो अगर स्क्वायर रूट के अंदर माइनस की संख्या आ गई तो तुम्हारी बैंड बज जाएगी, क्योंकि वो एक वास्तविक संख्या नहीं होती, ठीक है। वो काल्पनिक संख्याएं होती हैं, उन्हें तुम आगे पढ़ोगे जब तुम अगले वाले इलेवेंथ क्लास में और ट्वेल्थ में जाओगे, वहां पर सम्मिश्र संख्या नाम का चैप्टर है, यानी कि कॉम्प्लेक्स नंबर, वहां पर तुम ये सब पढ़ोगे, आयोटा वगैरह, स्क्वायर रूट के अंदर माइनस, ये सारी चीजें तुम वहां पर पढ़ोगे, अभी नहीं, ठीक है। तो ध्यान रखना b square minus four a c का मान आपका बड़ा या बराबर होना चाहिए जीरो के, जीरो से छोटा नहीं होना चाहिए, ठीक है। क्लियर हो गई बात, ठीक। क्यों, रीजन मैंने तुम्हें दे दिया, अगर जीरो से छोटा लोगे तो स्क्वायर रूट के अंदर माइनस की संख्या आ जाएगी, जो कि वास्तविक संख्या नहीं होती, ठीक है। तो अब इस सूत्र का इस्तेमाल करके कैसे हम द्विघात समीकरण के मूल निकालते हैं। देखो पिछले जो दो सवाल मैंने तुम्हें गुणनखंड विधि से कराए हैं, वो तुम्हारा काम है, प्रैक्टिस करनी है उन सवालों की, किससे, द्विघाती सूत्र से, वो तुम लोगों का काम है। मैं तुम्हें दो नए सवाल कराता हूं और इस बार लैंग्वेज वाले सवाल करेंगे, इस बार लैंग्वेज वाले सवाल करेंगे। डायरेक्ट समीकरण नहीं दिए, हमें लैंग्वेज दिया, हमें पहले समीकरण बनानी है, ठीक है। आ जाओ, क्या कह रहा है, ऐसी दो संख्याएं ज्ञात कीजिए जिनका योग 27 हो और हमारा गुणनफल 122, 182 हो, ठीक है। मान लेते हैं ऐसी दो संख्या x और y हैं, माना माना जो हमारी पहली संख्या है, पहली संख्या बराबर है x के, दूसरी संख्या बराबर है y के। ठीक है, अब तुम लोग जानते हो प्रश्न में क्या दिया हुआ है। प्रश्न में दिया हुआ है कि हमारा x प्लस वाई बराबर है किसके, 27 के। इन दोनों संख्याओं का योग 27 है। तो यहां से अगर मैं y का मान निकालूं, यानी कि दूसरी संख्या का मान निकालूं, तो ये हो जाएगा 27 माइनस एक्स, यानी कि ये जो y है दूसरी संख्या, ये आ गई 27 माइनस एक्स। मैं चाहता तो बेटा डायरेक्ट लिख सकता था, मैं चाहता तो यहां पर डायरेक्ट लिख देता कि पहली संख्या अगर x है तो दूसरी संख्या 27 माइनस एक्स होगी, लेकिन मुझे पता है मेरे कुछ बालक ऐसे हैं जो कि कह देंगे अरे सर ये क्या कर दिया आपने, है ना, वो कमेंट सेक्शन भर देंगे फालतू में। इसीलिए मैंने समझा दिया है कि अगर पहली संख्या x है तो दूसरी संख्या 27 माइनस एक्स क्यों होगी, क्योंकि बोला गया है कि दो संख्याओं का योग कितना है, 27 है। तो अगर तुम्हारी पहली संख्या x है तो दूसरी क्या होगी, 27 में से x को घटा दो, यानी कि पहली संख्या को घटा दो। क्लियर हो गई बात? ठीक। अब ये क्या कह रहा है कि इन दोनों का गुणनफल जो है वो 182 है, यानी कि प्रश्नानुसार प्रश्नानुसार पहले तो समीकरण तैयार करनी पड़ेगी, उसके बाद उसे द्विघाती सूत्र से हल करेंगे। प्रश्नानुसार हमारे पास क्या आ गया बच्चों कि हमारा x गुणा y बराबर है 182 के। X का मान तो x ही है, y का मान कितना है 27 माइनस एक्स बराबर हो गया 182 के। गुणा कर लेंगे 27 की, x की गुणा 27 में करेंगे तो 27x और x की गुणा माइनस एक्स में करेंगे तो माइनस के एक्स स्क्वायर बराबर 182। इन्हें उठाकर एक तरफ ले जाएंगे, समीकरण बन गई जीरो बराबर माइनस का एक्स स्क्वायर इधर जाकर प्लस एक्स स्क्वायर हो गया, प्लस का सत्ताईस एक्स इधर जाकर माइनस का सत्ताईस एक्स हो गया और प्लस के एक सौ बयासी तो है ही। तो हमारी समीकरण तैयार हो गई क्या? हमारी समीकरण तैयार हो गई भाई एक्स स्क्वायर माइनस के सत्ताईस एक्स प्लस एक सौ बयासी बराबर जीरो। अगर तुम्हें इसे गुणनखंड विधि से हल करना है तो क्या करोगे, एक सौ बयासी की गुणा करोगे एक में, कितना आ गया एक सौ बयासी। तो तुम्हें ऐसी दो संख्याएं चाहिए जिनकी गुणा करने पर तो एक सौ बयासी आए, यहां पर प्लस का साइन है, तो यानी कि ऐसी दो संख्याएं जिनकी गुणा करने पर एक सौ बयासी आए और जिन्हें जोड़ने पर सत्ताईस आ जाए। तो सोचते रहो, ठीक है। लेकिन हम क्या करेंगे, हम इसे सॉल्व करेंगे हमारा द्विघाती सूत्र से। कैसे, इस समीकरण की तुलना कर दो a x square plus b x plus c बराबर जीरो से तुलना करने पर।
तुलना करने पर। तो बेटा जैसे ही हम यहां पर तुलना करेंगे, जैसे ही हम यहां पर तुलना करेंगे अपने पास क्या आ जाएगा, देखो एक्स स्क्वायर का गुणांक है एक, यहां पर एक्स स्क्वायर का गुणांक कुछ नहीं है तो a बराबर आ गया एक के, x का गुणांक है b, यहां पर x का गुणांक कितना है सत्ताईस, क्या ये सत्ताईस है? नहीं, जब भी तुम गुणांक लोगे हमेशा चिन्ह के साथ लोगे, जो भी चिन्ह है, प्लस है तो प्लस का, माइनस है तो माइनस का। यहां पर जो b का मान होगा वो कितना होगा, वो माइनस के सत्ताईस होगा, ठीक है। और c का मान कितना है भाई, प्लस के एक सौ बयासी। एबीसी मिल गया, एबीसी मिल गया। अब क्या करो, तुम सूत्र जानते हो, द्विघाती सूत्र से, द्विघाती सूत्र से तुम लोगों को याद हो जाए इसलिए मैं सूत्र दोबारा लिख रहा हूं। X बराबर minus b plus minus under root के अंदर b स्क्वायर माइनस के फोर ए सी बटे में दो गुणा ए, ठीक है। सारी चीजें हैं हमारे पास, बस सूत्र में मान रख दो, तुम्हारा आंसर आ जाएगा। ये बन गया बच्चों हमारा x बराबर माइनस बी, बी का मान है माइनस के सत्ताईस, तो माइनस माइनस के सत्ताईस प्लस माइनस अंडर रूट के अंदर बी स्क्वायर यानी कि माइनस सत्ताईस का स्क्वायर माइनस चार गुणा ए का मान है एक गुणा सी का मान है एक सौ बयासी बटे में कितना आ गया दो गुणा ए यानी कि दो गुणा एक, ठीक है। हल कर लेंगे बच्चों, बस अब इसे क्या करना है, सॉल्व करना है यानी कि हल करना है। तो माइनस माइनस हो जाएगा प्लस, अपने पास आ गया x बराबर सत्ताईस प्लस माइनस अंडर रूट के अंदर बी स्क्वायर यानी कि सत्ताईस का स्क्वायर, तो सत्ताईस गुणा सत्ताईस कर लो, सात सौ कुछ आएगा, सात सत्ते उनचास का नौ हासिल हो गया चार, सात दूनी चौदह और चार अट्ठारह, ठीक है। ये हो गया दो सत्ते चौदह का चार हासिल हो गया एक, दो दूनी चार और एक पांच, तो ये आ गया हमारे पास नौ, आठ चार बारह का दो हासिल को गया एक, पांच और एक छह और एक सात, मैंने कहा था ना सात सौ कुछ आएगा, सात सौ उनतीस आ गया, सात सौ उनतीस माइनस चार गुणा एक गुणा एक सौ बयासी, तो चार दूनी आठ, ठीक है, चार अट्ठे बत्तीस का दो हासिल को गया कितना, चार अट्ठे बत्तीस का दो हासिल को गया तीन, चार एकम चार और तीन सात, ये लो भैया चार गुणा एक गुणा एक सौ बयासी आ गया सात सौ अट्ठाईस बटे में टू ए यानी कि दो एकम दो, ठीक है। तो अब हमारे पास क्या मान आ जाएगा बच्चों, देखो ये निकल कर आ गया हमारा x बराबर सत्ताईस प्लस माइनस स्क्वायर रूट के अंदर कितना, सात सौ उनतीस माइनस सात सौ अट्ठाईस, सात सौ उनतीस माइनस सात सौ अट्ठाईस एक हो गया, बराबर आ गया वन के, अपॉन में आ गया हमारा दो, यानी कि बटे में आ गया दो, x बराबर आ गया सत्ताईस प्लस माइनस स्क्वायर रूट को एक से बाहर निकाल लो तो मतलब एक को स्क्वायर रूट से बाहर निकालो तो एक ही आ गया बटे में दो। तो बेटा यहां पर हमारे दो मान हो जाएंगे किसके, यहां से हमारे दो मान निकल के आएंगे इस समीकरण के मूलों के। कौन कौन से, सबसे पहले तो तुम ले लोगे इसे प्लस के साथ, तो एक तो आ गया x बराबर सत्ताईस प्लस एक बटे दो, तो ये हो जाएगा x बराबर सत्ताईस प्लस एक हो गया कितना, अट्ठाईस बटे में दो, दो से भाग करेंगे, x का मान आ गया हमारा चौदह, x का मान हो गया चौदह। दूसरा हम ले सकते हैं x बराबर सत्ताईस माइनस एक बटे में दो, यानी कि x का मान आ जाएगा हमारा कितना, ये आ गया हमारा छब्बीस बटे में दो, तो ये हो गया x बराबर तेरह। तो बेटा हमारे x के दो मान हो गए, यानी कि समीकरण क्या बन जाएगी, देखो हमें दो संख्याएं निकालनी थी तो दोनों संख्या क्या हो जाएंगी, अगर पहली संख्या x है तो दूसरी संख्या कितनी है, सत्ताईस माइनस एक्स, ठीक है। तो हम लेंगे यहां पर x के दो मान आ रहे हैं, तो यदि x बराबर है हमारा पहले वाला कौन सा लिया हमने, चौदह वाला ले लेते हैं। यदि x बराबर है चौदह के, यानी कि पहली संख्या कितनी हो जाएगी, पहली संख्या बराबर हो गई x बराबर चौदह और दूसरी संख्या बराबर y कितनी थी, सत्ताईस माइनस x, यानी कि सत्ताईस माइनस चौदह बराबर आ गया तेरह के, ठीक है, ये आ गया। या फिर हमारी कंडीशन क्या बनेगी, जब यदि एक बार तो x का मान चौदह ले लिया, लेकिन x का मान तेरह भी तो आया है, ये भी लेना पड़ेगा। तो यदि x बराबर तेरह हो, x बराबर तेरह हो तब क्या होगा, तब पहली संख्या हो जाएगी हमारी बराबर हो जाएगी x बराबर तेरह और दूसरी संख्या हो जाएगी हमारी कितनी बच्चों? ये हो जाएगी y बराबर 27 माइनस एक्स, यानी कि 27 माइनस तेरह, जो कि हो गई हमारी 14। तो बेटा ये हो गया इस क्वेश्चन का आंसर, ठीक है। इसी के साथ हमारा ये वाला जो क्वेश्चन है वो कंप्लीट हो गया। किसी भी बच्चे को इसमें कोई डाउट है तो मुझे बताओ, किसी भी बच्चे को इसमें कोई डाउट है तो मुझे बताओ। क्लियर है भाई, सबको समझ में आ गया? सबसे पहले हमने क्या करा, हमने एक द्विघात समीकरण तैयार करी, ठीक है। फिर उस द्विघात समीकरण को हमने तुलना कर दिया हमारा मानक रूप से, जो द्विघात समीकरण का मानक रूप होता है a x square plus b x plus c बराबर जीरो। वहां से ए बी सी का मान मिला तो उस मान को उठाकर द्विघाती सूत्र में रख दिया और वहां से हमें हमारे समीकरण के मूल मिल गए, उसके हिसाब से हमने हमारा सवाल सॉल्व कर दिया। अब अगले सवाल पे आ जाओ। देखो भाई कह रहा है दो क्रमागत धन पूर्णांक ज्ञात कीजिए जिनके वर्गों का योग कितना है, तीन सौ पैंसठ है, ठीक है। तो हमें दो क्रमागत धन पूर्णांक निकालने हैं, तो तुम समझ गए क्रमागत धन पूर्णांक जैसे दो और तीन, तो दो में अगर एक जोड़ोगे तो तीन आ जाएगा। ऐसे ही मान लेते हैं हमारा माना चर चाहिए हमें, तो हम चर किसे मान लेंगे, माना पहला जो पूर्णांक है, माना पहला पूर्णांक, पहला पूर्णांक बराबर है x के। तो तुम लोग जानते हो कि अगर पहला पूर्णांक x है तो दूसरा पूर्णांक कैसे निकलेगा, पहले वाले में एक जोड़ दो तो दूसरा पूर्णांक हो जाएगा अपना बराबर x plus एक के, ठीक है। अब ये क्या कह रहा है, प्रश्नानुसार पहले समीकरण तैयार करो। प्रश्नानुसार ये क्या कह रहा है कि इन दोनों पूर्णांकों के वर्ग का योग, वर्गों का योग कितना है, तीन सौ पैंसठ है। यानी कि पहले पूर्णांक का वर्ग यानी कि एक्स स्क्वायर और दूसरे पूर्णांक का वर्ग यानी कि x प्लस एक का होल स्क्वायर, इन दोनों को जब जोड़ते हैं तो ये तीन सौ पैंसठ के बराबर आता है। समीकरण तैयार होगी एक्स स्क्वायर, x प्लस एक का होल स्क्वायर खोलेंगे तो ये हो गया एक्स स्क्वायर प्लस एक का स्क्वायर प्लस के दो गुणा एक्स गुणा एक बराबर तीन सौ पैंसठ। यहां पर कितना आ गया, एक्स स्क्वायर एक्स स्क्वायर हो गया दो एक्स स्क्वायर, एक का स्क्वायर हो गया एक और दो एक्स कितना हो गया बराबर तीन सौ पैंसठ के। तीन सौ पैंसठ को उठाकर इधर ले आओ तो दो एक्स स्क्वायर प्लस दो एक्स प्लस एक और माइनस के तीन सौ पैंसठ बराबर जीरो। तो समीकरण तैयार हो गई हमारी दो एक्स स्क्वायर प्लस दो एक्स तीन एक माइनस तीन सौ पैंसठ करेंगे माइनस के तीन सौ चौसठ बराबर जीरो, ठीक है। इन पूरे में से देखो, इस पूरे में से या तो तुम इसे ऐसे ही सॉल्व कर लो, लेकिन हम इसे थोड़ा और छोटा कर सकते हैं। कैसे, दो को कॉमन ले लो पूरी समीकरण में से, तो दो कॉमन लेंगे, अंदर बनेगा एक्स स्क्वायर, दो एक्स में से भी दो कॉमन ले लिया तो यहां पर बन गया एक्स, और तीन सौ चौसठ में से दो कॉमन लेंगे तो हो जाएगा एक आठ और दो।
तो माइनस के एक सौ बयासी बराबर जीरो। दो इधर भाग में चला जाएगा तो हमारे पास जो समीकरण बनकर आ गई वो हो गई हमारी x square plus x minus एक सौ बयासी बराबर जीरो। खत्म बात। ठीक है, अब तुम लोग क्या कर लोगे, अब तुम लोग इस समीकरण को आगे द्विघाती सूत्र से खुद से हल करोगे। ठीक है, मैं नहीं बता रहा, मैंने बता दिया द्विघाती सूत्र तुम जानते हो, ए का मान एक हो जाएगा, बी का मान एक हो जाएगा और सी का मान हो जाएगा हमारा माइनस के एक सौ बयासी। ठीक है, सॉल्व कर लो, आंसर निकाल लो। ठीक, क्लियर हो गई बात। चलो तो भाई देखो, अब मैंने तुम्हें दोनों तरीके बता दिए हैं एक द्विघात समीकरण को हल करने के। ठीक है, और द्विघात समीकरण को हल करने का एक तरीका है द्विघाती सूत्र, जिससे हमारा मूलों की प्रकृति समझ में आती है हमें। और अगला टॉपिक हमारा वही है कि किसी द्विघात समीकरण के मूलों की प्रकृति क्या होगी। तो हम जानते हैं बच्चों कि हमारा द्विघात समीकरण के मूल क्या होते हैं। अगर हमारे पास एक द्विघात समीकरण है, ठीक है, तो उसके मूल होते हैं minus b plus minus under root के अंदर b square minus four a c upon two a. तो देखो बच्चों, यहां पर ये जो b square minus four a c upon two a, ये जो b square minus four a c है, ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज है। ठीक है, इसे हम बोलते हैं हमारा d, यानी कि विविध कर, b square minus four a c, इसे हम बोलते हैं हमारा विविध कर। ठीक है, इंग्लिश में डिस्क्रिमिनेंट। ठीक, तो ये जो विविध कर है ये बताता है कि मूलों की प्रकृति कैसी होगी। ठीक है, तो यहां पर बच्चों हमारे पास तीन सिचुएशन बनती हैं, मैं तीनों एक एक करके समझा देता हूं। सबसे पहली सिचुएशन बनती है हमारी, अगर d बराबर b square minus four a c, अगर इसका मान जो निकल कर आ रहा है वो बड़ा आ रहा है जीरो से, ठीक है, तो अगर जीरो से बड़ा मान आ रहा है बच्चों, तो सीधी सी बात है कोई प्लस संख्या होगी। जीरो से बड़ा आ रहा है इसका मतलब कोई ना कोई प्लस की संख्या होगी। प्लस की संख्या आ रही है वर्गमूल के अंदर, तो वर्गमूल के अंदर प्लस की संख्या, हमें उससे कोई दिक्कत नहीं है, वास्तविक मूल है। ठीक है, तो हम यहां पर लिखेंगे तो हमारे पास दो मूल हो जाएंगे, एक तो x बराबर हो जाएगा माइनस बी प्लस माइन अपना plus minus b plus square root के अंदर b square minus four a c, ये कुछ भी हो सकता है लेकिन जीरो से बड़ा ही होगा। ठीक है, अपॉन में टू ए, और दूसरा x बराबर minus b minus square root के अंदर b square minus four a c upon में टू ए। यहां पर भी ये जो b square minus four a c है ये कुछ भी हो सकता है लेकिन जीरो से बड़ा होगा। तो यानी कि ये दोनों के दोनों कैसे मूल आएंगे, तुम देख सकते हो दोनों के दोनों बिल्कुल अलग अलग हैं, दोनों बिल्कुल अलग हैं और दोनों के दोनों कैसे हैं, वास्तविक होंगे, क्योंकि b स्क्वायर रूट के अंदर प्लस की संख्या आ रही है तो वो वास्तविक है। ठीक है, तो जब d बराबर b square minus four a c की वैल्यू जीरो से बड़ी होगी तब हमारे पास दो दो भिन्न, भिन्न मतलब अलग, व वास्तविक मूल होंगे। दो भिन्न व वास्तविक मूल होंगे। खत्म बात। ये पहला नेचर है मूलों की प्रकृति का, ठीक है। अगर तुम्हें एक समीकरण दी गई है, तुमसे पूछा गया उसके मूल कैसे हैं, तो सीधा ए बी सी की वैल्यू निकालो, तुलना करके वहां से तुम्हें b square minus four A C की वैल्यू मिल जाएगी और उस वैल्यू को देख लो, अगर वो जीरो से बड़ी है तो उसके दो अलग अलग और वास्तविक मूल होंगे। दूसरी सिचुएशन, अगर अगर b स्क्वायर हमारा यानी कि d जो है, d बराबर b square minus four A C की वैल्यू जीरो के बराबर हो जाए, जीरो के बराबर हो जाए। अगर ये जीरो के बराबर हो गई तो क्या होगा, अपने पास जो सूत्र बनेगा वो बनेगा x बराबर minus b plus square root के अंदर b square minus four A C की जगह पर जीरो अपॉन में टू ए। तो ये आ गया हमारा कितना, x बराबर स्क्वायर रूट जीरो का मान zero minus b plus zero कितना हो गया, माइनस बी, तो ये आ गया माइनस बी बटे दो, दो है, ठीक है। और दूसरा कौन सा हो जाएगा, x बराबर minus b minus root zero बटे में टू ए, तो इसका मान भी कितना आ गया, रूट जीरो की वैल्यू हो गई zero, minus b minus zero कितना हो गया हमारा माइनस बी बटे में टू ए। तो तुम देख सकते हो बच्चों, जब b square minus four A C की वैल्यू है तो जो हमारे दो रूट आ रहे हैं वो कैसे आ रहे हैं, दोनों के दोनों आ तो वास्तविक रहे हैं, लेकिन ये क्या होगा, दोनों के दोनों बिल्कुल सेम आ रहे हैं। तो हम यहां पर लिखेंगे दूसरी कंडीशन में क्या हुआ भाई, दूसरी कंडीशन में हमारे पास दो समान यानी कि एक जैसे समान व वास्तविक मूल होंगे, दो समान व वास्तविक मूल होंगे। बेटा ध्यान रखना, ये वाले जो सवाल हैं इसमें से एक एक दो दो नंबर वाले काफी ज्यादा सवाल बनते हैं, विविधकर में से काफी ज्यादा सवाल बनते हैं। तुमसे सीधा सीधा तुम्हें समीकरण देके बोल देगा कि बताओ क्या ये समीकरण में तुम्हारा मूल वास्तविक है, मूल काल्पनिक है, या फिर तुम्हारे जो मूल है वो कैसे हैं, तुम्हारा कैसे हैं भाई, भिन्न है, समान है, अलग अलग कंडीशन लगा के दे देगा। अभी सवाल करेंगे, ठीक है। अब तीसरी जो आखिरी कंडीशन है वो क्या है, एक बार जीरो से बड़ा हो गया, एक बार जीरो के बराबर हो गया। तीसरी और आखिरी कंडीशन है कि भैया आपका d बराबर b square minus four a c का मान छोटा हो जाए जीरो से। तो बेटा देखो, अगर फिर वही बात मैंने तुम्हें समझाया था ये वाला लॉजिक कि अगर b बराबर d बराबर b square minus four a c का मान छोटा हो गया जीरो से, तो यानी कि माइनस की संख्या आएगी, यानी कि रूट के अंदर माइनस आ जाएगा, और हमें पता है रूट के अंदर माइनस जो है वो वास्तविक संख्या नहीं होता, ठीक है। तो हम यहां पर लिखेंगे अगर इसका मान जीरो से छोटा हो गया तो रूट के अंदर माइनस आएगा, और रूट के अंदर माइनस आने का मतलब है कि वो वास्तविक संख्या नहीं होगी। तो हम यहां पर लिख देंगे कोई वास्तविक मूल, कोई वास्तविक मूल मूल नहीं होगा। बेटा देखो, गलती से भी ये मत लिख देना कि कोई मूल नहीं होगा, ये मत लिख देना कि कोई मूल नहीं होगा। इसके मूल तो होंगे, हो सकता है वो काल्पनिक हो, ठीक है, लेकिन कोई वास्तविक मूल नहीं होगा अगर b square minus four a c की वैल्यू जीरो से छोटी है, ठीक है, कोई भी वास्तविक मूल नहीं होगा, ठीक। तो बेटा ये तीन कंडीशन बनती हैं। अगर मूल बड़ा है, अगर विविधकर का मान b square minus four a c का मान जीरो से बड़ा है तो दो अलग अलग और वास्तविक मूल होंगे। अगर जीरो के बराबर है तो दो समान और वास्तविक मूल होंगे, और अगर जीरो से छोटा है तो कोई वास्तविक मूल नहीं होगा। खत्म बात। ये है तुम्हारा क्या टॉपिक, कौन सा, तुम्हारे मूलों की प्रकृति द्विघात समीकरण के। खत्म हो गया। सीधा इसके सवालों पर आ जाते हैं। बेसिक बेसिक से सवाल हैं, जैसे कि तुम्हें दे रखा है क्या, ये रहा, बताओ द्विघात समीकरण दो एक्स स्क्वायर माइनस चार एक्स प्लस तीन बराबर जीरो का विविधकर ज्ञात कीजिए और फिर मूलों की प्रकृति लिखिए। तो समीकरण दे रखी है हमें कितनी, मैं थोड़ा डायरेक्ट करूंगा अब इसे, दो एक्स स्क्वायर माइनस चार एक्स प्लस तीन बराबर जीरो। इसकी तुलना कर दो किससे, a x square plus b x plus c से। ए का मान कितना आ गया दो, बी का मान कितना आ गया माइनस के चार, और सी का मान आ गया तीन, ठीक है। क्या निकाल दो, सीधा सीधा डी निकाल दो, d बराबर b square minus four a c. तो b का मान कितना है माइनस के चार का स्क्वायर माइनस चार गुणा a का मान है दो गुणा c का मान है तीन। तो यह आ गया कितना, माइनस चार का वर्ग करेंगे सोलह, माइनस के चार दूनी आठ तिया चौबीस, तो सोलह माइनस चौबीस कितना हो गया, माइनस के आठ हो गया। तो आप देख सकते हो ये क्या है हमारा b square minus four a c जो आ रहा है, d बराबर b square minus four a c आ रहा है माइनस के आठ, यानी कि ये क्या है, ये तो हमारा जीरो से छोटा आ गया। तो हम लिखेंगे चूंकि चूंकि d बराबर b square minus four A C zero से छोटा होगा, अतः समीकरण का कोई, अतः कोई वास्तविक मूल, कोई वास्तविक मूल मूल नहीं होगा। खत्म बात, नहीं होगा, खत्म किस्सा। सिंपल था, विविध कर ज्ञात करना था, विविध कर आ गया हमारा माइनस आठ, और जब हमने देखा कि वो जीरो से छोटा है तो जीरो से छोटा है तो कोई वास्तविक मूल नहीं होगा, खत्म हो गई बात। क्लियर है भाई, समझ गए? चलो अगला सवाल। अगला सवाल क्या कह रहा है कि दो x square plus k x plus तीन बराबर जीरो। ठीक है, क्या करना है, निम्न द्विघात समीकरण में k को ऐसा k ज्ञात कीजिए कि उसके दो बराबर मूल हो। अब मूल कब बराबर होते हैं, देखो इसकी तुलना कर दो a x square plus b x plus c से, तो a का मान आ गया दो, b का मान आ गया k और c का मान आ गया तीन। ठीक है, अब मूल कब बराबर होते हैं, मूल बराबर होते हैं हमारे तब, मूल बराबर होंगे होंगे यदि अपने पास क्या हो, अपना d बराबर b square minus four A C जो है वो जीरो के बराबर हो, है ना। तो भैया यहां पर अपना मान रख दो, कितना आएगा, ये हो जाएगा b स्क्वायर यानी कि k का स्क्वायर माइनस चार गुणा दो गुणा तीन बराबर जीरो। तो ये हो गया कितना, चार दूनी आठ तिया चौबीस, तो k स्क्वायर माइनस चौबीस बराबर आ गया जीरो के। वैसे मेरा नाम भी के स्क्वायर है, कमल कौशिक, मैं के स्क्वायर ही लिखता हूं इंस्टा पे, ठीक है। तो ये आ गया के स्क्वायर माइनस माइनस चौबीस इधर जाकर प्लस चौबीस हो गया, जो स्क्वायर है दोनों तरफ का रूट कर दो तो k बराबर हो जाएगा स्क्वायर रूट के अंदर 24, ठीक है। इसे हम लिख सकते हैं कितना, हमारा चार गुणा छह, चार छिंग चौबीस होता है तो चार गुणा छह लिख लिया, चार को स्क्वायर रूट से बाहर निकाल लेंगे तो k का मान आ गया बच्चों कितना, प्लस माइनस दो रूट छह, और ये हो गया हमारा क्या, ये हो गया इस सवाल का आंसर। तो k के बच्चों दो मान हो जाएंगे, एक तो प्लस रूट छह और एक माइनस रूट छह, जिसके लिए इस समीकरण के दो बराबर और वास्तविक मूल होंगे, ठीक है। और इसी के साथ हमारा ये वाला सवाल भी यहीं पर कंप्लीट हो जाता है। किसी भी बच्चे को इसमें कोई दिक्कत? चलो भाई, तो भाई देखो आज की जो मेरी क्लास है वो मेरी तरफ से यहीं पर कंप्लीट होती है। अब तुम लोगों को क्या करना है, तुम लोगों को ये क्वेश्चन होमवर्क में प्रैक्टिस करना है, ठीक है, ये क्वेश्चन तुम लोगों को होमवर्क में प्रैक्टिस करना है। एक आयताकार खेत का विकर्ण छोटी भुजा 60 मीटर अधिक लंबा है, ठीक है, जो विकर्ण है वो छोटी भुजा से 60 मीटर अधिक लंबा है। यदि बड़ी भुजा छोटी भुजा से 30 मीटर अधिक हो तो खेत की भुजा ज्ञात करो। तो देखो छोटी भुजा को मान लो x, मैं हिंट दे रहा हूं, छोटी भुजा बराबर x, ठीक है, विकर्ण कितना हो जाएगा, ये बोल रहा है कि भैया छोटी भुजा से 60 मीटर लंबा है, यानी कि x प्लस साठ, ठीक है, और बड़ी भुजा कितनी हो जाएगी, ये बोल रहा है कि छोटी भुजा से कितनी है, 30 मीटर बड़ी है, तो x प्लस तीस, ठीक है। आयत के विकर्ण का सूत्र लगाओ और काम कर दो। क्या होता है, आयत का विकर्ण बराबर होता है वर्गमूल के अंदर लंबाई का वर्ग प्लस चौड़ाई का वर्ग, एक लंबाई ये रही, एक चौड़ाई ये रही, विकर्ण ये रहा, सूत्र लगाओ, काम खत्म करो, ठीक है। तो ये काम तुम्हें करना है, इससे द्विघात समीकरण बना के इसे हल करना है, तुम लोगों के लिए होमवर्क। और मेरी तरफ से हमारा जो द्विघात समीकरण वाला चैप्टर है वो यहीं पर कंप्लीट हो जाता है आज की क्लास में। और आई होप ये एक घंटा सोलह मिनट तुम लोगों के लिए बहुत ज्यादा मजेदार रहे होंगे और तुम्हें सारी चीजें अच्छे समझ में आ गई होंगी, ठीक है। अब इसके बाद नेक्स्ट क्लास जो होने वाली है वो या तो इस समांतर श्रेणी पर होगी या त्रिभुज पर। तो जल्दी ही तुम्हें त्रिभुज की क्लास मिलने वाली है, जिसके लिए तुमने मेरे कान खा रखे हैं, ठीक है, वो क्लास को जल्दी ही लाते हैं, ठीक। तब तक के लिए सारे बच्चे अपना ध्यान रखो, टेक केयर, टाटा और बाय बाय बच्चों। हाँ, क्लास को शेयर जरूर कर देना अपने दोस्तों के साथ।